Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मालदीव और भारत के संबंधों के बारे में, मालदीव और भारतीय सैनिकों की मालदीव से वापसी के बारे में। मालदीव के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के शपथ लेने के एक ही दिन बाद भारत के प्रतिनिधि पृथ्वी विज्ञान मंत्री किरण रिजिजू से उनकी मुलाकात हुई, जहां राष्ट्रपति मुइज्जू ने भारत सरकार से मालदीव से अपने सैन्य कर्मियों को वापस बुलाने का औपचारिक अनुरोध किया है। मालदीव के अनुरोध की अगर बात करें तो बैठक में राष्ट्रपति मुइज्जू ने औपचारिक रूप से भारत सरकार से मालदीव से अपने सैन्य कर्मियों को वापस बुलाने का अनुरोध किया है। मालदीव के राष्ट्रपति ने कहा है कि सितंबर में हुए राष्ट्रपति चुनाव में मालदीव के लोगों ने उन्हें भारत से अनुरोध करने के लिए मजबूत जनादेश दिया था और उम्मीद जताई कि भारत मालदीव के लोगों की लोकतांत्रिक इच्छा का सम्मान करेगा। भारतीय मंत्री किरण रिजिजू के साथ मामले पर चर्चा करते हुए राष्ट्रपति डॉक्टर मुइज्जू ने भी कई आपातकालीन चिकित्सा निकासी प्रदान करने में दो हेलीकॉप्टरों की महत्वपूर्ण भूमिका को स्वीकार किया। भारत सरकार ने इसकी पुष्टि की है कि जब मंत्री रिजिजू ने मुलाकात की तो राष्ट्रपति मुइज्जू ने चिकित्सा सेवा और मादक पदार्थों की तस्करी से निपटने के लिए मालदीव में विमान संचालन के लिए मौजूद भारतीय सैन्य कर्मियों का मुद्दा उठाया था। मालदीव में भारत के लगभग 77 सैनिक हैं जो रडार और निगरानी विमान के परिचालन में मदद करते हैं। ये सैनिक भारतीय युद्धपोतों के मालदीव के विशेष आर्थिक क्षेत्र में गश्त करने में भी मदद करते हैं। इस बैठक में दोनों देशों के बीच हुई सहमति की अगर बात करें तो इस बात पर सहमति हुई है कि दोनों सरकारें इन प्लेटफॉर्मों के उपयोग के जरिए निरंतर सहयोग के लिए व्यवहारिक समाधानों पर चर्चा करेगी, क्योंकि यह मालदीव के लोगों के हितों की सेवा करता है। राष्ट्रपति मुइज्जू ने मालदीव के नागरिकों के चिकित्सा मदद के लिए इन भारतीय हेलीकॉप्टरों और विमानों के योगदान को कबूल किया है। वे इस बात पर भी सहमत हैं कि अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक सुदूर द्वीपों पर ठहरते हैं। उन्होंने मादक पदार्थों की तस्करी की निगरानी और मुकाबला करने में उनकी भूमिका की सराहना भी की है। इस सारे मुद्दे पर भारत का अपना पक्ष है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने पिछले महीने 18 अक्टूबर को मालदीव पर सवालों का जवाब देते हुए कहा था कि पिछले पाँच साल में हमारे कर्मियों ने 500 से अधिक लोगों को मेडिकल इमरजेंसी में अस्पताल पहुंचाने का काम किया है, जिससे 523 मालदीवियों की जान बचाई गई है। इसी तरह पिछले पाँच साल के दौरान मालदीव की समुद्री सुरक्षा के लिए 450 से अधिक बहुआयामी मिशन चलाए गए हैं।
इनमें से 122 मिशन पिछले साल किए गए हैं, जबकि एक सौ बावन और 124 मिशन क्रमशः 2021 और 2020 में किए गए हैं। भारत किसी भी आपदा की हालत में मालदीव के लिए सबसे पहला मदद पहुंचाने वाला देश रहा है, जिसमें हाल ही में कोविड महामारी भी शामिल है। भारत और मालदीव के बीच इससे पहले भी विवाद रहे हैं। यह पहली बार नहीं है कि मालदीव के किसी राष्ट्रपति ने भारतीय सैनिकों की वापसी के लिए कहा है। जून 2018 में राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन ने नई दिल्ली द्वारा उपहार में दिए गए दो उन्नत हल्के हेलीकॉप्टरों के अनुबंध को नवीनीकृत करने से इनकार कर दिया था और भारतीय सुरक्षा कर्मियों को हटाने का आह्वान किया था। उस समय भारत के पास दो हेलीकॉप्टरों को संचालित करने के लिए लगभग छह नौसैनिक पायलट और कई ग्राउंड कर्मी थे, जिनका उपयोग एयर एंबुलेंस के रूप में किया जा रहा था। यामिन के प्रशासन के तहत भारत और मालदीव के बीच संबंध पहले ही खराब हो चुके थे, लेकिन भारत से अपने कर्मियों को वापस बुलाने की मांग पूरी नहीं की गई। कुछ महीने बाद यामीन संयुक्त विपक्ष के उम्मीदवार इब्राहिम सोलिह से चुनाव हार गए। भारतीय पीएम नवंबर 2018 में सोलिह के शपथ ग्रहण समारोह में भी शामिल हुए थे। सोलिह प्रशासन के तहत भारत ने कई प्रमुख परियोजनाओं को वित्त पोषित किया है, जिसमें ग्रेटर माले कनेक्टिविटी परियोजना भी शामिल है, जिसे मालदीव में सबसे बड़ी बुनियादी ढांचा विकास परियोजना के रूप में जाना जाता था। अब हम बात करेंगे मालदीव के बारे में। मालदीव का क्षेत्रफल नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर है, जिसमें निन्यानवे पॉइंट छह प्रतिशत समुद्र शामिल है। शेष भूमि 1200 से अधिक द्वीपों में वितरित है। विशेषज्ञों का अनुमान है कि वैश्विक उबाल यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण 2050 तक मालदीव के 80 प्रतिशत हिस्से का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। भारत 70 समुद्री मील की दूरी पर निकटतम पड़ोसी है। भूगोल नियति है और यह हमारे दोनों देशों के मामले में सच भी है। देश न केवल भूगोल के माध्यम से बल्कि इतिहास के माध्यम से भी आपस में जुड़े हुए हैं। अट्ठानवे प्रतिशत साक्षरता वाला मालदीव विरोधाभासों का देश है और ये लोकतांत्रिक शासन के लिए चुनौतियां पैदा करते हैं। इनमें एक संविधान शामिल है जो किसी भी गैर सुन्नी को मालदीव का नागरिक बनने से रोकता है। एक नवोदित नागरिक समाज, संरक्षण की परंपरा, बढ़ती नशीली दवाओं के दुरुपयोग की समस्या, एक विकृत श्रम बाजार, बढ़ती असमानता और बाहरी कारकों पर निर्भर अर्थव्यवस्था, धार्मिक अतिवाद की बढ़ती प्रवृत्ति भी चिंताजनक है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.